इस वीडियो में हम बात करेंगे अगर आपने दिसंबर 2023 सेशन का एग्ज़ाम दिया है और आप एग्ज़ाम में Fail हो चुके हैं या फिर आपका कम नंबर आया है या फिर आपको डर लगता है कि आप एग्ज़ाम में Fail हो सकते हैं या फिर आपका कम नंबर आ सकता है, तो ऐसे में आपको क्या करना होगा, आपके पास क्या क्या ऑप्शन अवेलेबल है, तो इसके बारे में डिटेल में जानकारी प्राप्त करने के लिए वीडियो को पूरा देखिए। और IGNOU से रिलेटेड सभी अपडेट और नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि सभी अपडेट आपको मिलते रहे। जब IGNOU का आप एग्जाम देते हैं और आप एग्जाम में Fail हो जाते हैं या फिर आपका कम नंबर आता है, यानी कि बहुत ही कम नंबर दिए जाते हैं, तो ऐसे में आपके पास तीन ऑप्शन रहता है। सबसे पहले अगर आपको ऐसा लगता है कि आपका पेपर ठीक से चेक नहीं हुआ है, आप अपने नंबर से सेटिस्फाई नहीं है, तो ऐसे में आप क्या कर सकते हैं कि कॉपी ऑफ आंसर स्क्रिप्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो ऐसे में यह होगा कि IGNOU की तरफ से जो आप एग्जाम लिख करके आए हैं तो उसका जो स्कैन कॉपी रहता है आंसर शीट का, ये आपके ईमेल पर भेजा जाएगा और इसमें आप ये देख सकते हैं कि आपका पेपर कैसे चेक हुआ है, कौन से क्वेश्चन में कितना नंबर दिया गया है और नंबर को किस तरीके से टोटल वगैरह किया गया है। तो इसके लिए आपको क्या करना होता है कि कॉपी ऑफ आंसर स्क्रिप्ट के लिए अप्लाई करना होता है और इसके लिए आपको पर सब्जेक्ट का सौ रुपए देना होता है। और एक चीज मैं आपको और बता देता हूं कि अभी दिसंबर 2023 एग्जाम के लिए आंसर चेकिंग का पोर्टल है वो स्टार्ट नहीं किया गया है और साथ ही में जो री इवेल्युएशन का पोर्टल है ये भी स्टार्ट नहीं हुआ है। दूसरा ऑप्शन आपके पास क्या रहता है कि अगर आपको ऐसा लगता है कि आपका पेपर ठीक से चेक नहीं हुआ है, आप अपने नंबर से सेटिस्फाई नहीं है, आपको उम्मीद था कि आपके अच्छे ही नंबर आने वाले हैं, आपने एग्जाम बहुत ही अच्छे से लिखा, लेकिन उस हिसाब से आपको नंबर नहीं दिए गए, बहुत ही कम नंबर दिए गए या फिर आपको डायरेक्टली जीरो नंबर दे दिया गया है, तो ऐसे में आप क्या कर सकते हैं कि ऐसे में आप री इवेल्युएशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं और आप अपना पेपर दोबारा से चेक करवा सकते हैं। और इसके लिए ये रहता है कि आपको पर सब्जेक्ट का सात सौ पचास रुपए का पेमेंट करना होता है। तो अगर आपको ये कॉस्टली लगता है तो तीसरा ऑप्शन आपके लिए काफी ज्यादा यूजफुल रहेगा। तो ऐसे में ये रहता है कि IGNOU की तरफ से जो आपका पेपर है इसको फिर से चेक किया जाता है और इसमें अगर आपके नंबर वगैरह इंक्रीज होते हैं तो उसको फिर इंक्रीज कर दिया जाता है और इसका फिर अलग से रिजल्ट डिक्लेयर किया जाता है। और बात करें कि अगर आप री इवेल्युएशन के लिए या फिर कॉपी ऑफ आंसर स्क्रिप्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे, तो उसके लिए IGNOU की तरफ से दिसंबर 2023 सेशन का पोर्टल स्टार्ट किया जाएगा, जो कि ऐसा ही रहेगा। जब स्टार्ट हो जाएगा तो मैं आपको दूसरे वीडियो के माध्यम से बता दूंगा। और इसकी लास्ट डेट के बारे में बात करें तो री इवेल्युएशन के लिए आप कब अप्लाई कर सकते हैं, तो जिस तारीख को वेबसाइट पर आपका रिजल्ट अपडेट हुआ है, चाहे वो जो भी सब्जेक्ट हो, सब्जेक्ट कोड देख लेना, जैसे कि ये सब्जेक्ट है इसका रिजल्ट 26 दिसंबर को अपडेट हुआ है, तो इसके 40 दिनों के अंदर आपको री इवेल्युएशन के लिए अप्लाई करना होगा। और अगर आप कॉपी ऑफ आंसर स्क्रिप्ट के लिए अप्लाई करते हैं तो वेबसाइट पर जिस दिन आपका रिजल्ट अपडेट होता है उसके 30 दिनों के अंदर आपको अप्लाई करना होता है।
बात करते हैं कि अगर आपको री इवेल्युएशन कॉस्टली लगता है या फिर आप री इवेल्युएशन के लिए अप्लाई नहीं करना चाहते हैं, आप एग्जाम में Fail हो चुके हैं, आपको पता है कि अगर आप री इवेल्युएशन वगैरह के लिए अप्लाई करते हैं तो इससे कुछ भी नहीं होने वाला है, नंबर वगैरह इंक्रीज नहीं होगा। तो ऐसे में आप क्या कर सकते हैं कि सबसे पहले आप एडमिशन का सेशन चेक कीजिए। इस वेबसाइट का लिंक मैंने नीचे दे रखा है, यहाँ पर इनरोलमेंट नंबर डालेंगे, प्रोग्राम कोड आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे, वेरिफिकेशन कोड जैसा यहाँ पर लिखा हुआ यहाँ पर लिखेंगे, सबमिट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको बताया जाता है कि जो आपका एडमिशन है वो कब तक वैलिड है। यहाँ पर इस तरीके से लिखा हुआ रहेगा एडमिशन वैलिड अप टू, और अगर आपका एडमिशन जून 2024 या फिर उससे आगे तक वैलिड है तो आप क्या कर सकते हैं कि जिस भी सब्जेक्ट में आप Fail हो चुके हैं वो सब्जेक्ट का एग्जाम आपको जून 2024 सेशन में देना होगा और इसके लिए जो आपको एग्जाम फीस है वो आपको मार्च में सबमिट करना होगा। मार्च में जून 2024 एग्जाम के लिए जो एग्जाम फॉर्म है वो आ जाएगा और एग्जाम फीस आपको पर सब्जेक्ट का बस दो सौ रुपए ही सबमिट करना होगा थ्योरी सब्जेक्ट का, और उसके बाद जिस सब्जेक्ट में आप Fail हो चुके हैं उसका एग्जाम आप जून में दे सकते हैं, जून 2024 में। तो अगर आप IGNOU के एग्जाम में Fail हो जाते हैं या फिर आपके कम नंबर आते हैं तो आपके पास यही ऑप्शन अवेलेबल रहते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और IGNOU से रिलेटेड सभी अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि सभी अपडेट आपको मिलते रहे। और अगर आपको अपडेट इंस्टेंटली चाहिए तो आप हमारे Telegram Channel को भी ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक मैंने नीचे दे रखा है। और आपका कोई सवाल है तो नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं।